हे गाइस, कैसे हैं आप? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं how to hide photo and videos in vivo y02। So guys, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप अपने इस डिवाइस में कैसे फ़ोटो वीडियोस को हाइड कर पाएंगे, ऑडियो को, डॉक्यूमेंट्स को कैसे हाइड कर पाएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना प्लीज़, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको जाना होगा अपने एक एप्लीकेशन जिसका नाम है फाइल्स। ओके, तो यहाँ पर यह है फाइल्स वाला एप्लीकेशन, इसे आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसकी टर्म्स एंड कंडीशन अलाउ कर लेनी है। ओके, इसके बाद यहाँ पर आपको मिलता है ये सेव फोल्डर, तो इस सेव फोल्डर पर क्लिक करना है। यहाँ से आप पैटर्न या पिन सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम पैटर्न सेट कर लेते हैं, एक सिंपल सा पैटर्न। ओके, इस तरीके से। अब यहाँ से इसे नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ से दोबारा से आपको यही पैटर्न डाल देना है और इसे यहाँ से नेक्स्ट कर देना है। तो और यहाँ से इसे गॉट it कर देना है। जो पैटर्न मैंने डाला है ऐसा पैटर्न आप बिल्कुल भी ना डालें, क्योंकि ये अधिकतर लोग इसे यूज करते हैं और इसे डाल के देख लेते हैं। तो आप कुछ थोड़ा डिफरेंट डालें। ओके, तो यहाँ पे ये सेव फोल्डर हमारा ऑन हो चुका है। यहाँ से जो भी फोटोज वीडियोज़ हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे। ओके, तो वो कैसे करने हैं, जैसे कि यहाँ पर कैमरा पे जाते हैं, बैक आने के बाद यहाँ पर जो भी फोटो आपको हाइड करने हैं इस तरीके से आपको सिलेक्ट कर लेने हैं, फोटोज़ हों या वीडियोज़। ओके, सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर 3 डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ पर मूव टू सेव फोल्डर इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना पैटर्न ड्रॉ कर देना है। ड्रॉ जैसे ही किया आपने, यहाँ से ये फोटोज़ गायब हो जाते हैं। ओके, तो सिर्फ 2 फोटो बचे हैं और ये फोटो यहाँ पर आ जाते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से इस तरीके से आप इन्हें यूज कर पाएंगे या फिर देख पाएंगे, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। ओके, तो इस तरीके से आप अपने छुपाए हुए फ़ोटोज़ को, डॉक्यूमेंट्स को यहाँ से आप देख पाएंगे। और यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ गाइस, जैसे कि इस सेव फोल्डर को अगर आप छुपाना चाहते हैं तो 3 डॉट पे जाएंगे, हाइड सेव फोल्डर, तो यहाँ से हट चुका है। लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि यहाँ पर आपने फ़ोटोज़ हाइड किए हैं, ओके, या वीडियोज़ हाइड किए हैं। इस तरीके से आप यहाँ से अब दोबारा से आपको अगर देखना है तो यहाँ पर फाइल्स ओपन की, यहाँ पर 3 डॉट पे गए, शो फोल्डर, और यहाँ से आप अपने फ़ोटोज़ को देख पाएंगे। सो गाइज, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर से कर देना। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।